हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Doubtnut JEE Hindi Medium, और मैं हूं आपका अपना फिजिक्स टीचर Sourabh Agarwal Sir. जी हाँ बच्चों, एक और बेहतरीन टॉपिक यार, बच्चे हम कई बार मुझसे मैसेज कर रहे थे, बच्चे कई बार मुझसे ये डाउट पूछ रहे थे कि सर हम अब तक कुछ भी नहीं सोच के आए थे, हम लोगों ने सिर्फ बोर्ड का पढ़ा था, लेकिन अब हमारे दिल में अचानक से तमन्ना जाग गई और वो तमन्ना है कि हमें जेईई का एग्जाम क्रैक करना है। बट समस्या क्या है? मैंने कहा भाई चलो अच्छी बात है, तमन्ना जाग गई, बहुत अच्छी बात है कि तेरे दिल में ये बात तो आई कि JEE Mains का एग्जाम क्रैक करना है। तो मैंने कहा समस्या कहाँ है? उस बच्चे ने बोला, उन बहुत सारे बच्चों ने बोला कि समस्या यह है कि सर अब हमारे पास केवल छह महीने का समय रह गया है, तो आप अब हमें यह बताइए कि क्या इस छह महीने के अंदर मैं JEE Mains का एग्जाम क्रैक कर सकता हूं क्या, और कर सकता हूं तो मुझे इसके लिए क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। देखो कितना मजेदार टॉपिक है ये, तो रियल लाइफ प्रॉब्लम हुई। एक स्टूडेंट, एक विद्यार्थी के जीवन में ये कितना बड़ा कंफ्यूजन होगा इस वक्त कि क्या छह महीने में मैं JEE Mains का एग्जाम क्रैक कर सकता हूं। तो मैं आज इसी टॉपिक पर बात करूंगा। बिल्कुल आ जाइए यार, फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, सारे की सारे बच्चे फटाफट से आ जाइए यार, सभी बच्चे फटाफट से आ जाइए यार। शुरुआत करते हैं सेशन की, और सेशन ये है हाँ, उत्तर है हाँ बेटा बिल्कुल। उत्तर क्या है इसका? उत्तर है हाँ, यस, है ना। उत्तर क्या है? यस। आप इन छह महीने में JEE Mains का एग्जाम क्रैक कर सकते हो। अब सुनना कैसे, ध्यान से सुनना। देखिए एक चीज तो मान के चलो कि आजकल जो JEE Mains का एग्जाम आ रहा है, बहुत सारे बच्चों ने हो सकता है पेपर ना देखा हो और बहुत सारे बच्चों ने प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस देख लिए होंगे, या हो सकता है कि 2023 का JEE Mains का एग्जाम भी दिया हो, लेकिन 2023 में अच्छे नंबर नहीं आए, लेकिन उनको एहसास हो गया कि अरे सर अगर मैं पढ़ता ईमानदारी से तो मेरा सिलेक्शन हो जाता, तो मैं 2024 में ढंग से पेपर दूंगा। तो पेपर बहुत टफ नहीं आता है। आप एक चीज मान के चलिए कि जो बच्चे हमसे पढ़ कर गए थे ना 2023 में, जो बच्चों ने पढ़ा, अगर उन्होंने हमारे क्लास नोट्स ढंग से भी पढ़े होते ना तो यार बहुत अच्छे, बहुत अच्छे मार्क्स आए उन बच्चों के जो ढंग से नोट्स पढ़ के गए, जिन्होंने हमारी बात मानी है। आज एनआईटीज और आईआईटीज में जा रहे हैं वो बच्चे। एक बच्चा हमारा आईआईटी खड़गपुर में जा रहा है, अभी उसको अभी अभी काउंसलिंग चल रही है, लेकिन उसको जितनी राउंड, अभी राउंड टू खत्म हुआ है, राउंड टू में उस बच्चे को आईआईटी खड़गपुर मिल चुका है। सोच के देखो, एक बच्चा को एनआईटी, ये एनआईटी जमशेदपुर, एक को ट्रिपल आईटी हैदराबाद। अब समझो यार इन सब चीजों को। तो हमारे बच्चे गए हैं एनआईटीज आईआईटीज में और हमसे पढ़कर गए और कहीं किसी कोचिंग में एडमिशन नहीं लिया। प्योर हिंदी मीडियम का बच्चा, प्योर डाउटनट का बच्चा, हम पे भरोसा किया। आप लोगों की तरह वो भी इसी उम्मीद से आए थे हमारे पास। और सूरमा बैच का बच्चा था वो। तो यार इसका आंसर है कि हाँ भाई क्रैक तो हो सकता है, बस आपको मेहनत करने की देर है। तो बच्चों यार आप लोगों को जो क्लास में टीचर्स पढ़ाएं, पहली बात तो आप लोग हमारा कोर्स ज्वाइन करो। सबसे पहला स्टेप ही ये है, सिलेक्शन लेने का स्टेप ये है कि आप लोग कहीं ना कहीं इनरोल हो जाओ। पढ़ोगे तो टीचर के ही द्वारा ना, पढ़ाएंगे तो आपको टीचर्स ही। और हमारा डाउटनट का हिंदी मीडियम का जो बैच है वो सर्वश्रेष्ठ बैच है, सही बता रहा हूँ। हमारा ये चैनल भी सर्वश्रेष्ठ है। हिंदुस्तान के अंदर हिंदी मीडियम की आईआईटी जेई की बात करें तो कोई नहीं है टक्कर में, और ना कोई पढ़ा रहा तुम लोगों को हिंदी मीडियम में। हम डाउटनट वाले आप लोगों को पढ़ाते हैं, ये मान के चलना, ये सच बता रहा हूं मैं। तो आप सबसे पहले तो हमारा बैच खरीदोगे तो बैच के लिए बेटा जी हमारे ये आरंभ आरंभ 2.0 बैच लॉन्च हो चुका है। अब देर मत करना, आरंभ 2.0 बैच ज्वाइन कर लो जो बच्चों को 2024 में जेई का एग्जाम देना है। क्लियर? बैच ज्वाइन हो गया। इसके बाद आपकी क्लासेस चालू हो जाएंगी। तीन क्लासेस रहेंगी, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, मैथ की। डेली लेक्चर्स देखिए। लेक्चर्स देखने के बाद आप अपनी फेयर नोटबुक जो कैसे क्रैक कर सकते हो वो बता रहा हूं शिद्दत से क्रैक कर, आ, ये लेक्चर्स होंगे, लेक्चर्स देख रहे हो, तीनों सब्जेक्ट की अलग कॉपी बना रखी है। फिजिक्स के नोट्स उतार लिए, केमिस्ट्री के उतार लिए, मैथ के उतार लिए। रफ नोटबुक में जो भी आपको होमवर्क देंगे हम लोग, उन होमवर्क को करिए। एररलेस की किताब ले आइए, एररलेस की किताब ला के रख लीजिए और उस एररलेस की किताब को सॉल्व करते रहिए एक्स्ट्रा क्वेश्चंस। हमारे Doubtnut App पर भी ये किताब उपलब्ध है, आप वहां से भी पढ़ सकते हैं, खरीद के नहीं लाना चाहते तो यहां से भी पढ़ सकते हैं। और ना जाने कितने सारे क्वेश्चंस हमारे डाउटनट ऐप पर भरे पड़े हैं। क्लियर? और इसके साथ साथ आप 12 से 14 घंटे पढ़ने की अगर मुझे ये ये प्रॉमिस करते हो कि सर मैं 12 से 14 घंटे पढ़ाई करूंगा, तो मैं कहता हूं अभी अभी आप ये बैच ज्वाइन कर लो और आज से ही छह महीने भूल जाओ अपने आप को। एक त्याग, एक त्याग का परिचय करना है आपको, एक त्याग करना है कि अगले छह महीने में सिर्फ डेडिकेटेड होकर 12 से 14 घंटे पढ़ूंगा और मैं सीखूंगा हर चीज। मैं ये कह रहा हूं अगर आप बेसिक्स भी अच्छा कर लेते हो ना तो भी JEE Mains क्रैक कर ले जाओगे। और लेक्चर्स को ढंग से पढ़ जाना, फॉर्मुलेज याद कर जाना, लेकिन सिर्फ फॉर्मूलों के भरोसे नहीं, विद कॉन्सेप्ट्स। फॉर्मूले तो याद रखना ही है, लेकिन विद कॉन्सेप्ट आपको दिमाग में रखना है कि अच्छा ये चीज ऐसे होती है, अच्छा ये चीज ऐसे होती है।
क्लियर है? इतना आपको करना है। कर लोगे बच्चों? बोलिए। और अगर आप इतना मेहनत करने के लिए तैयार हो तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप भी अगली साल वो बच्चे होंगे जो आई आई टीज, एन आई टीज में जा रहे होंगे। तो अगर अभी तक भी आपने नहीं सोचा है कि सर इन क्या इन बचे हुए, क्या अब भी, क्या अब भी इन बचे हुए छह महीने में मैं JEE Mains का Exam क्रैक कर सकता हूं, तो उत्तर है हाँ, यस बच्चों, अपने आप पे भरोसा रखिए। समझ में आया ना? वो बोलते हैं ना, वो बोलते हैं ना कि यार मतलब कि कि मंजिल तो मिल ही जाएगी भटकते ही सही, गुमराह तो वो लोग हैं जो घर से निकले ही नहीं। याद रखना यार ये बात, आपको मेहनत करने आना पड़ेगा, आपको मेहनत करना सीखना पड़ेगा। आज नहीं करोगे, कभी ना कभी लाइफ में एक मोमेंट आएगा जब आपको मेहनत करनी पड़ेगी। या तो ज़िंदगी के अगले तीस चालीस साल जितने भी साल आप कमाओगे उस समय मजदूरी कर लेना, या आज मेहनत कर लो, अच्छे से पढ़ लो, आगे की लाइफ अच्छे से एसी वाले ऑफिस में दफ्तर में बैठकर बिताना। चॉइस आपकी है। मेहनत तो तब भी करनी है, लेकिन उस मेहनत का फिर पैसा भी मोटा मिलेगा। मेहनत आप तब भी करोगे लाइफ में, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लाइफ में मेहनत तो करोगे, बैठे बैठे तो कोई नहीं देगा, लेकिन यह है कि आप जब मेहनत करोगे तो उसका अच्छा खासा आपको अमाउंट मिलेगा, अच्छा खासा पैसा कमाओगे तो लाइफ थोड़ी अच्छी हो जाएगी, थोड़ी सरल हो जाएगी। बस पैसे से ये फर्क पड़ेगा, सरल हो जाएगी लाइफ। बाकी मेहनत आपको दोनों ही कंडीशंस में पढ़ोगे, अभी पढ़ोगे तब भी आगे लाइफ में मेहनत करनी है, अब नहीं पढ़ोगे तब भी लाइफ में मेहनत करनी है। मेहनत तो आपको तब भी करनी है, लेकिन वो मेहनत का एक में मजदूरी मिलेगी, एक में अच्छी तनख्वाह मिलेगी। अगर पढ़ के नहीं अफसर बने या पढ़ के नहीं कुछ बड़े इंजीनियर बन गए तो ठीक है। तो पढ़िए बच्चों, हिंदी मीडियम का बच्चा मैं चाहता हूं कि यार हर गांव से, हर हर गांव से एक आई आई टी एक एन आई टी निकले यार, ताकि आप लोग अपने गांव के, अपने तहसील के प्रेरणा स्रोत बन सको। ठीक है, तो बस यही बात मुझे कहनी थी। आप ईमानदारी से मेहनत करने के लिए तैयार हैं, आप बारह से चौदह घंटे अगर मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो आप यस बिल्कुल क्रैक कर सकते हो, छः महीने में क्रैक कर सकते हो। और साथ में हमारा आरंभ 2.0 बैच ले लेना, आरंभ 2.0 बैच ले लेना। आपकी स्क्रीन के नीचे एक पट्टी चल रही होगी लाल कलर की, जिस पे लिखा होगा आरंभ 2.0। आरंभ बैच 2.0 Join करने के लिए अभी कॉल करें 01247158250। क्लियर है? तो चलिए बेटा जी, अब अपनी बात को, अपने मुख को, अपने शब्दों को यहीं पर मैं विराम देता हूं। कैसा लगा सेशन बताइएगा जरूर। आज के लिए तो बस इतना ही बेटा जी, मिलते हैं फिर किसी क्लास में, फिर किसी टॉपिक के साथ, फिर किसी धमाकेदार सेशन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा और हाँ, जुड़े रहिएगा हमारे साथ यानी कि Doubtnut के साथ। सो बाय बाय, धन्यवाद।